So hey guys welcome back to the channel and finally आजगे कोई न्यू टिपसेंटिक्स वाली वीडियो के साथ तो guys आज की जो वीडियो है ना भाई बहुत ही जादा इंपोर्टेंट होने वाली है सभी व्यूवर्स के लिए क्योंकि आज हम स्पेसिफिकली गेम सेंस के बारे में बात करने वाले है गेम सेंस रिलेटेड में कुछ टॉफ वाईव आपको टिपसेंटिक्स देने वाला हूँ जिनको फॉलो अगर तुम करोगे ना तो तुमारा जो गेम सेंस है ना भाई वो बहुत जादा इंप्रूव होने वाला है लेकिन गाईस अगर तुमारा गेम सेंस अच्छा नीए ना तो भाई तुम हाई टीर जो लाबी होती है ना जहाँ पर अच्छे बंदे आते सारे बॉट एक भी नहीं आता जहाँ पर सारे बंदे अच्छे होते या फिर कॉम्पेटिटिव वहाँ पर तुम सर्वाइव नह अगर तुम्हें पता हो कि मैं यहां से रोटेट करके जाऊंगा यहां से मारूंगा तो मैं अच्छे किल्स उठा सकता हूं तो यह सारी जो चीज़ है ना भाई यह गेम सेंस के अंदर आ जाती है तो गेम सेंस की उपर अच्छी वीडियो होने वाली है लाइक कर देना के वीडियो पर बाकि विद्धा वेस्टिंग अनिमोर टाइम लेट के स्टार्टेड गई सो सबसे पहले हमें ऐसे फ्लेर्स के बारे में बात करने वाले ना जिनके यह प्रॉब्लम बहुत जादा हो थी कि वो टीडी में तो बहुत जादा अच्छा खेलते हैं लाइक तुम्हें पता चल रहाओगा कि तुम्हारा जो गीम सेंस है वो टॉपलिया पड़ सकती है तो वहां पे तुम्हारा गीम सेंस Almighty बहुत जादा बड़ा रॉल प्लेगरता है तो यही रीजन होता है कि तुम क्लासिक में बहुत ज्यादा बार मर जाते हो रहां पर तो सबसे ह चाले भाई दिखो तुम्हें सोलो वर्सेस कौड खेलना शुरू करना पड़ेगा एन गाईज ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सोलो वर्सेस कौड अगर तुम खेलोगे न तो वहाँ पे सारी सिटूइशन को हैंडल करने के लिए सिर्फ और सिर्फ तुमारा दिमाग काम करने वाला है गन पावर तुमारी काम आएगी वहाँ पे स्प्रेस तुमारे काम आएगे रोटेशन तुमारी काम आएगी तो सारा जो सूचने का काम है न भाई वो तुम करने वाले हो वहाँ पे तो इससे तुम्हारी जो muscle memory है ना भाई, तुम्हें क्या करना है, किस situation में कब करना है, वो सारी चीज़े तुम वहाँ पर सीख पाओगे, तो soul over से squad खेलना, आज सी शुरू कर देना चाहिए तुम्हें वो guys, अगले point के अगर बात करें, तो यहाँ पर हम patience की बात करने वाले हैं, जो कि game sense के अंदर बहुत ही जादा एक बड़ा role play करता है, TPP तुम कितनी देर तक कहां पर ले रहे हो, यह बहुत जादा एक बड़ा role play करता है, अब यहाँ पर तुम देख से तुम्हें TPP लिया, मुझे पता चला बंदा आगया, और मैं फटा फट से वहाँ पर rush करी गया, लेकिन, guys अगर मैंने यहाँ पर TPP नई लियोती, और मैं सीधा अंदर गुज जाता, तो यहाँ पर यह जो बंदा लेटा हुआ है ना, यह definitely मुझे खा जाता है, यहाँ पर तो यह चीज है ना, बहुत जादा एक बड़ी चीज बन जाती है, competitive में तुम देखते होंगे कि बहुत सी बार इना, लोग बार जोन के बैटके heel battle करते हैं, और उनको कितना मन करता होगा, सोच उनके सामने से पूरी squad जा रही होती है, लेकिन फिर भी वो मारती नहीं है, वो अपनी heel battle करते रहत हैं, तो यह होता है भी patience, तो patience होना बहुत जादा important हो जाता है, तो guys अगर बात करें Team Soul की दो बंदों की जो कि है, Hector and Goblin, इन दोनों बंदों को तुम सभी लोग जानते होंगे, और यह भी जानते होंगे कि यह दोनों बंदे needs कितना जादा अच्छा करते हैं, लाइक जो throwables हैं, उनका use कितना जाद अच्छा करते हैं, तो guys यह को तुमारी idols यह सारी चीज़े follow करते हैं, तो तुम क्यों नहीं करते हैं, तो आज से जब भी तुम किसी भी जगे पर rush कर रहे हो, तो सबसे पहले तुम्हें throwables देख लेना है, कौन-कौन सी चीज़े तुम्हें रख र definitely भई बंदा मुझे मार देखा, तो यहां पे तुम observe करो, कि भई मैं कितने ज़ादा नेड्स फैक के जा रहा हूँ, मैंने सारी जगे नेड करके देखा, हाला कि यह बात अलगे यहां पर फटा नेड्स लेकिन, मैंने भई अपनी तरफ से पूरी try गिये, यहां पर नेड् यहां पर नेड्मीर पास बचा हुआ है, तो यह भी मैं फैक दूँगा, तो भाई इससे पता चलता है कि तुम्हारा game sense कितना ज़ाद अच्छा है, तुम over commit करके अगर खेलोगे न, तो भाई तुम कोई भी bot lobby में तो survive कर जाओगे, लेकिन जहां पर अच्छी lobby आईगे न, बहाँ पर भाई तुम survive नहीं कर पाओगे, तो throwables का use करना एक बहुत ही जादा important चीज हो जाती है, तो आग यसे किसी भी building पर rush कर रहे हो, solo versus squad खेल रहे हो, तो सबसे पहले molly, need वगेरा का तुम अच्छे से use कर लेना है, तो guys अगला point होने वाला है हमारा position switch करने पर, क्यों अगर तुम पर वापस से बंदे rush करने वाला है, तो definitely भाई तुम अपनी जो position है ना, वो फटाफर से वाँ पर change जरूर से कर लेना है, and guys अगर अभी की बात करें ना, तो आपको पता होगा recall गामे system मिल चुका है, तो recall पर क्या होता है ना, कि तुम जैसे एक बंदे को finish करत जैसे वो बंदा कूदेगा ना, वापे, तो तुम भी हो सकता है कि उसे मार सकते हो वापे, तो I know guys ये को मैंने top 5 tips and tricks ही लिए तुमें बोला था, लेकिन यार आज मेरे पास top 4 ये tips and tricks हो पाई है, क्योंकि मैं एक वर्दी वीडियो बनाना चाहता था, जिससे तुमें सच मे पाईदा हो, बाकि मैं गेम से इनसे रिलेटेड और भी वीडियो बनाने वाला हूँ, शाय सार से 5 वीडियो आने वाली है, तो अगर तुम चाहते हो कि मैं इनके उपर और भी अच्छी अच्छी tips and tricks बनाऊ, तो definitely मुझे comment section में जरूर से बता देना, ताकि मुझे पता चल कि हाँ यार बहुत सारे लोगों को इस सीज की जरूरत है, तो मैं definitely इन पर वीडियो जरूर से बनाऊंगा, बाकि आज की वीडियो कर पसंद आई है, तो like इसको जरूर से कर देना, share कर देना अपने दोस्तों की साथ में, एन चैनल को subscribe जरूर से कर लेना, ऐसी tips and tricks वाली वी झाले प्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्